हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रेम शुक्ला, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही अमेजिंग सा सिनेमैटिक इंट्रो का ट्यूटोरियल बताने वाला हूं। KineMaster और पिक्सल लैब ऐप का यूज़ करके हम उस ट्यूटोरियल को बनाएंगे, तो वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपके फ़ोन में KineMaster और पिक्सल लैब ऐप नहीं है तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर से जाकर उसको डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए मैं आपको उस वीडियो का प्रीव्यू दिखा देता हूँ जो हम बनाने वाले हैं, फिर एडिटिंग को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आपको पिक्सल लैब ऐप को ओपन करना है। आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करके इमेज साइज़ में आपको यहाँ से इमेज साइज़ सेलेक्ट कर लेना है। आप कोई भी साइज़ सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर यूट्यूब थंबनेल सेलेक्ट किया हुआ हूँ। उसके बाद आपको ए वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर एडिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहते हो आपको राइट कर देना है। तो मैं यहाँ पर सिनेमैटिक लिख रहा हूँ। उसके बाद आपको इसको कैपिटल लेटर में लिखना है, फिर आपको ओके कर देना है। फिर आपको यहाँ नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ़ॉन्ट का, आपको पहले फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ से आपको अपना एक फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेना है जो भी आप चाहते हो। तो मैं यहाँ पर मीम फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर रहा हूँ जो कि पिक्सल लैब में पहले से ही रहता है। उसके बाद ओके पर आपको क्लिक कर देना है। इसकी साइज़ को हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। उसके बाद आपको ऊपर की तरफ कलर का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसमें जाना है और यहाँ से अभी कलर सेलेक्ट है, आपको ग्रेडियंट सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और ये जो फर्स्ट वाला है यहाँ पर सबसे पहले आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कलर वाले आइकन पर क्लिक करना है। कलर वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद इसका कलर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। तो इसका कलर हम ब्लैक कर देते हैं। तो इसका कलर ब्लैक करने के बाद इसको हम चेंज करके वाइट कर देते हैं, ज़्यादा सही रहेगा। तो वाइट करने के बाद अब आपको इधर वाला जो राइट साइड में दिख रहा है आपको इस वाले पर क्लिक करके फिर से आपको कलर वाले ऑप्शन में जाना है और इसको भी आपको वाइट कर देना है। तो ये दोनों तरफ वाइट हो जाएंगे। अब आपको यहाँ ऊपर की तरफ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर एक कलर और ऐड करना है, तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर बीच में भी एक ऐड हो जाएगा। अब इसको आपको कलर वाले आइकन पर क्लिक करना है और इसका कलर आपको थोड़ा सा ब्लैक कर देना है। उसके बाद आपको ये ऊपर वाला एक राइट साइड में ऊपर की तरफ और लेफ़्ट साइड में नीचे की तरफ कर लेना है। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। अब इतना हो जाने के बाद आपको दूसरा टेक्स्ट ऐड करना है, तो आपको बैकग्राउंड में एक बार कहीं भी क्लिक कर देना है। तो पहले हम इसको बीच में कर लेते हैं, उसके बाद आपको बैकग्राउंड में क्लिक करना है। तो पोजीशन में जाकर इसको हम थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, क्योंकि हमको नीचे भी अभी एक टेक्स्ट और ऐड करना है। तो बैकग्राउंड में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको प्लस टेक्स्ट का ऑप्शन दिखने लग जाएगा। आपको इस पर क्लिक करके एडिट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहते हो आपको राइट कर देना है। तो मैं यहाँ पर इंट्रो लिख रहा हूँ। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है और इस टेक्स्ट को भी आपको इसके नीचे लाना है। फिर आपको यहाँ पर फॉन्ट वाले ऑप्शन में जाना है और इसका फॉन्ट आपको चेंज करना है। तो इसका फॉन्ट हम चेंज कर लेते हैं। तो इसका फॉन्ट हम यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट रख रहे हैं। आपको ये फॉन्ट यहीं पर मिल जाएगा। यहाँ पर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको फॉन्ट मिल जाएगा पोस्टर वाले में एक्नॉलेजमेंट का। आपको इसी को सेलेक्ट कर लेना है या आप जो भी फॉन्ट चाहते हो आपको उसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर कलर में जाना है और यहाँ पर आपको वही सेम प्रोसेस करना है कि ग्रेडियंट आपको वही वाला पहले वाला सेलेक्ट कर लेना है जो आपने इसके पहले वाले टेक्स्ट में किया था। फिर आपको रिलेटिव पोजीशन में जाकर इसको बीच में एडजस्ट कर लेना है। इसके बाद आपको बैकग्राउंड वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको ब्लैक कलर एकदम से सेलेक्ट कर लेना है। इसका हम एकदम ब्लैक कर देते हैं। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है। अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ ए वाले आइकन पर क्लिक करना है जो आपको दिख रहा है। तो ए वाले आइकन पर हम क्लिक करेंगे। ए वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा इम्बोस का, आपको इसको अनेबल्ड कर देना है। उसके बाद ये जैसे है आपको उसको वैसे ही रहने देना है। सिर्फ आपका इसका जो बीवेल एकदम नीचे की तरफ ऑप्शन आपको दिखेगा, इसको आपको फाइव करके टिक पर क्लिक कर देना है। अब हम सिनेमैटिक का हो गया, अब हम इंट्रो को सेलेक्ट करते हैं। अब इसमें भी हमको वही प्रोसेस करना है कि सबसे पहले हमको यहाँ पर एम्बॉस में जाना है और इसको अनेबल कर देना है और इसका आपको सब वैसे ही रहने देना है और पहले की तरह इसका भी बीवीएल आपको फाइव कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव वाले आइकन पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर सेव एज इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से डायमेंशंस कस्टम है, आपको यहाँ से अल्ट्रा इसको सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको सेव टू गैलरी कर देना है। तो अब ये इसका पूरा काम ख़त्म हो गया है पिक्सल लैब ऐप का। अब आपको काइनमास्टर ऐप से सब कुछ करना है। तो सबसे पहले काइनमास्टर ऐप को आपको ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पर ये प्लस वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ से प्रोजेक्ट का रेशियो आपको सिक्सटीन रेशियो नाइन सेलेक्ट करना है। फिर आपको यहाँ पर मीडिया में जाना है और बैकग्राउंड में जाना है और यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है। बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के बाद इसकी ड्यूरेशन को भी मैं थोड़ा सा बढ़ा दिया हूँ। उसके बाद लेयर में जाना है, फिर आपको मीडिया में जाना है और यहाँ से आपको एक वीडियो का यूज़ करना है।
इस वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो कि लाइट्स की वीडियो है। ये कुछ इस तरह का वीडियो है। तो यहाँ पर पहले हम इसको पूरा फुल स्क्रीन कर देते हैं। अब मैं आपको प्ले करके एक बार इसको दिखा दूँ तो ये इस तरह का लाइट का वीडियो है। इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फिर आपको लेयर में जाना है और मीडिया में जाना है और यहाँ से आपने जो पिक्सल लैब ऐप से क्रिएट किया था आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने बहुत सारे क्रिएट किए हैं, मैंने आपको एक ही क्रिएट करके दिखाया है। तो मैंने यहाँ पर पहले आपको जो आपने पहले क्रिएट किया था आपको इसको इस तरह से थोड़ा सा तिरछा कर देना है और बड़ा कर देना है। फिर ये जो की वाला आइकन आपको दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ एंड में जाना है इस लेयर के और इसको इधर की तरफ आपको थोड़ा सा तिरछा करके अब फिर से आपको बड़ा कर देना है। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर अब कुछ इस तरह का एनिमेशन क्रिएट हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो कि धीरे धीरे कैसे ये हो रहा है इसका एनिमेशन। अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ ब्लेंडिंग में जाना है और यहाँ से आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा मल्टीप्लाई का, आपको इसको अनेबल कर देना है। अब मैं आपको प्ले करके दिखा दूँ तो ये इस तरह का हमारा प्ले होने लग जाएगा। अब आपको जो भी वीडियो अपनी ऐड करनी है पहले हम इसको कट कर देंगे थोड़ा सा, तो इसको हम राइट की तरफ कट कर देते हैं। अब ये जो सेकंड लाइट जब स्टार्ट होती है यहाँ पर, जहाँ से स्टार्ट होगी यहीं वाले पोजीशन पे जहाँ पर आपका पहला इमेज ख़त्म हुआ, लेयर में जाकर आपको मीडिया में जाना है और यहाँ से आपको अपना सेकंड लोगो सेलेक्ट कर लेना है। सेकंड लोगो नहीं, जो आपने इमेज दूसरा बनाया हुआ है तो इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। इसकी भी साइज़ को हम उसी तरह से एडजस्ट कर लेंगे और आप जितना भी बनाए हैं आपको सबको उसी तरह से कर लेना है। इन सबको कर लेने के बाद मैंने इसकी वीडियो को स्पीड की फास्ट कर दिया है जिससे टाइम ना लगे। तो अब ये हमारा क्रिएट हो गया है। मैं आपको इसको प्ले करके दिखा रहा हूँ तो आप लोग देख सकते हो कि ये कितना अच्छे तरीके से हमारा क्रिएट हो चुका है। अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पर इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है वीडियोस का, इसको हम कट कर लेते हैं। तो इस वीडियो का एक्स्ट्रा पार्ट हम कट कर ले रहे हैं और इस बैकग्राउंड का भी एक्स्ट्रा पार्ट कट कर ले रहे हैं। अब ये आपका पूरा क्रिएट हो चुका है। आपको इसमें म्यूज़िक ऐड करना है। तो जो मैं इसमें म्यूज़िक ऐड कर रहा हूँ, इस म्यूज़िक की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो इसको मैं ऐड कर रहा हूँ। अभी मैं इसका साउंड आपको नहीं सुना रहा हूँ, लेकिन एक बार इस ये वीडियो मैं एक्सपोर्ट कर लूँ उसके बाद मैं आपको इसको साउंड सहित सुनाऊँगा। तो इसको हम पहले एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से हम इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे। यहाँ से आपको अपना रिसोल्यूशन चूज़ करके एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। तो ये अब हमारा वीडियो एक्सपोर्ट स्टार्ट हो गया है। तो इसके एक्सपोर्ट होने का वेट करते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो ये हमारा एक्सपोर्ट हो गया है। मैं आपको इसको प्ले करके दिखा तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में।